Hello everyone, I am Amit Tiwari from AmitTiwari.net और आज हम इमेज एसईओ के टॉपिक से एक थोड़ा सा ब्रेक ले रहे हैं, डीटूर ले रहे हैं और एक ऐसे टॉपिक को कवर करने की कोशिश कर रहे हैं जिसके बारे में आप लोगों के क्वेश्चन, ईमेल्स, डीएम्स आज से नहीं कई सालों से लगातार आ रहे हैं। तो ये टॉपिक है कि हम Advanced SEO कैसे सीखें, कैसे हम अपने स्किल्स को बढ़ाएं, SEO expert कैसे बने, अगर मैं जॉब कर रहा हूं तो जॉब में प्रमोशन कैसे पाऊं, या अगर मैं फ्रीलांस के तौर पर काम कर रहा हूं तो अपने क्लाइंट्स की website को नंबर 1 रैंक कैसे कराऊं, या अगर मैं अपने बिजनेस के लिए एसईओ कर रहा हूं तो कैसे उसे आगे लेकर जाऊं। ये क्वेश्चन लगातार लोग हमसे पूछते रहते हैं और पिछले एक महीने में क्वेश्चन ज्यादा पूछा जा रहा है बिकॉज हमने एसईओ के ऊपर अपना एक कॉम्प्रिहेंसिव 5 मंथ्स का कोर्स लॉन्च किया है जिसमें 3 महीने एसईओ, 1 महीने PPC और 1 महीने सोशल मीडिया के ऊपर हम ट्रेनिंग देंगे और हमारी कोशिश रहेगी कि हमारे स्टूडेंट्स लगातार अपनी website को नंबर 1 पोजीशन पर रैंक करना सीखें, प्रैक्टिस करें, बार-बार उसे अचीव कर सकें। नाउ लोगों का जो ये क्वेश्चन है Advanced SEO के बारे में, उसके बारे में बात करूं इससे पहले मेरा आप लोगों से एक क्वेश्चन है। मैं आपको बताऊंगा कि Advanced SEO कैसे सीखें, लेकिन मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि आखिर Advanced SEO आपके लिए क्या है? बिकॉज अपने 13 इयर्स के एक्सपीरियंस में मेरे हिसाब से अगर कोई एक फ्रेशर है, एक बिगनर है, तो वो अपनी website का एसईओ करना चाह रहा है, लेकिन उसके सामने जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो है उसे नंबर 1 पोजीशन पर रैंक कराना। ये उसके लिए Advanced SEO का डेफिनेशन हो सकता है कि कैसे मैं अपनी website को नंबर 1 पोजीशन पर रैंक कराऊं। अगर कोई 2 साल 3 साल काम कर चुका है तो उसके सामने एक प्रॉब्लम है कि आखिर वो अपनी 1 साल पुरानी website के लिए अब कहां पर बैकलिंक बनाए, बिकॉज पिछले 1 साल में उसने सारे रिसोर्सेज खत्म कर लिए हैं। कैसे वो नई website के सोर्सेज ढूंढे जहां पर वो अपनी website के बैकलिंक बना सकते हैं, ये उनके लिए एक एडवांस चैलेंज है। सिमिलरली अगर कोई 7-8 साल से काम कर रहा है, बहुत एक्सपीरियंस वेटरन एसईओ है और वो किसी ई कॉमर्स website पर काम कर रहे हैं और उनकी website पर लेट्स से 10 मिलियन पेजेस हैं, उन 10 मिलियन प्रोडक्ट पेजेस में से सिर्फ 1 मिलियन को गूगल ने इंडेक्स किया है, 9 मिलियन पेजेस इंडेक्स ही नहीं हो रहे हैं। सो ये उनके लिए एक एडवांस प्रॉब्लम है। मैं अपने करियर के एक दौर में था जहां पर मेरे लिए प्रोग्रामेटिक एसईओ अपने आप में एक बड़ा चैलेंज हुआ करता था। मुझे ये लगता था कि आखिर मैं एक वर्डप्रेस सीएमएस पर किसी भी क्लाइंट के लिए या किसी अपने प्रोजेक्ट के लिए एक प्रोग्रामेटिक एसईओ बेस्ड website कैसे बना लूं वर्डप्रेस सीएमएस पर, ये मेरे लिए चैलेंज हुआ करता था। सो मेरे कहने का मतलब ये है कि हर एक एसईओ के लिए Advanced SEO की डेफिनेशन अलग होती है। Advanced SEO की कोई एक ऐसी फिक्स डेफिनेशन नहीं है जो हर एसईओ के लिए सच हो। मैंने फ्रेशर से लेकर 7-8 साल तक के एक्सपीरियंस एसईओ को इंटरव्यू किया हुआ है, अपनी कंपनी के लिए भी किया हुआ है, क्लाइंट की कंपनीज के लिए भी किया हुआ है, क्लाइंट के प्रोजेक्ट्स के लिए किया हुआ है। और ये एक इशू मैं बार-बार देखता हूं बहुत सारे एसईओ के साथ में, जहां पर उनके रिज्यूमे में, उनके सीवी में 5 साल 6 साल का एक्सपीरियंस लिखा होता है, लेकिन जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स होते हैं उनके क्लियर नहीं होते हैं। फॉर एग्जाम्पल मेरा एक मोस्ट कॉमन क्वेश्चन है, मैं लोगों से पूछता हूं कि आखिर आपकी website पर कितने पेजेस हैं, एंड आंसर कई बार 20 होता है, कई बार 20,000 होता है, कई बार 2 मिलियन होता है। नाउ मेरा फॉलोअप क्वेश्चन होता है कि इनमें से कितने पेजेस इंडेक्स हैं।
और लोगों के जवाब अलग अलग होते हैं। कई बार लोग झूठ बोलने की कोशिश करते हैं कि सारे पेजेस इंडेक्स हैं, विच इज नॉट पॉसिबल. किसी भी website में पूरे पेजेस इंडेक्स होंगे नहीं। अगर वो ट्वेंटी पेज की website है तो भी सारे यूआरएल इंडेक्स नहीं हो सकते, इट्स नॉट पॉसिबल और होना भी नहीं चाहिए, सारे यूआरएल के इंडेक्स होने की जरूरत नहीं है। बट अगर आपकी website की जो पेजेस हैं, अगर आपको ये पता नहीं है, अगर आप आंख बंद करते हैं और अपनी गूगल सर्च कंसोल के डैशबोर्ड को इमेजिन करके ये नहीं याद कर पाते हैं कि आपकी website की जो पेजेस इंडेक्स नहीं हो रहे हैं उनके ना इंडेक्स होने का सबसे बड़ा रीजन क्या है, क्या वो क्रॉल्ड करंटली नॉट इंडेक्स है, या वो कैनोनिकल इशू है, या फिर वो डिस्कवर्ड करंटली नॉट इंडेक्स है, क्या इशू है और उसको कैसे सॉल्व करना है। अगर आप कॉन्फिडेंट नहीं है इस बारे में तो फिर आपकी गाड़ी अपनी मर्जी से चल रही है। लेट्स से कि आप एक ड्राइवर हैं, आपको पॉइंट ए से पॉइंट बी तक जाना है, तो आप ऑब्वियसली अपनी मर्जी से गाड़ी को मोड़ सकते हैं, उसकी स्पीड को बढ़ा सकते हैं, उसको स्लो कर सकते हैं और अपनी डेस्टिनेशन पर पहुंचने के बाद ब्रेक भी लगा सकते हैं, तभी आप ड्राइवर हैं। अगर आपकी गाड़ी इस भरोसे चल रही है कि रोड पर वो खड़ी हुई है, जब कोई धक्का मार देगा, इधर उधर से गाड़ी लगा देगा, कोई ट्रक ने किसी ने धक्का मार दिया और गाड़ी थोड़ी आगे बढ़ गई, फिर किसी और एक गाड़ी ने धक्का मार दिया और आपकी गाड़ी मुड़ गई, इस तरह से करते करते अगर आप अपनी डेस्टिनेशन तक पहुंच रहे हैं तो फिर आप ड्राइवर नहीं है। अगर आप गूगल के भरोसे हैं कि गूगल अपनी मर्जी से जिस पेज को इंडेक्स करना चाहेगा उसे कर देगा, आपका कोई कंट्रोल ही नहीं कि अगर आप किसी एक एक्स पेज को इंडेक्स कराना चाहते हैं लेकिन आप इंडेक्स नहीं करा पा रहे हैं। इसके बाद आप बैकलिंक्स भी भगवान भरोसे बनाएंगे, इसके बाद गूगल ने जितनी भी रैंक दे दी तो ठीक है, नहीं दी तो क्लाइंट के बजट पर आप बैकलिंक्स परचेज करेंगे, इसके बाद वो website रैंक करेगी, मे बी उसमें कोई ट्रैफिक आएगा, मे बी नहीं आएगा। अगर आता है तो भी आपको नहीं पता है कि क्यों आ रहा है, क्योंकि आप गूगल एनालिटिक्स को पूरी तरह समझते नहीं है। और अगर नहीं आ रहा है तो भी आपको नहीं पता है क्यों नहीं आ रहा है, किस टाइप की बैकलिंक्स मुझे बनानी चाहिए। तो इस तरह की जो कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स होती हैं जो सुनने में बड़ी इजी लगती हैं, जिनके बारे में लोग नॉर्मली बहाने बनाते रहते हैं, बट अगर आप उस प्रोसेस को कंट्रोल तरीके से नहीं कर पा रहे हैं then you are lacking. And आपको advanced SEO की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ एसईओ की कॉन्सेप्ट्स को सही तरीके से समझने की जरूरत है। सो, अपने कोर्स में तो हमारा फोकस रहेगा कि हम अपने students को एक्सप्लेन करें, उन्हें प्रैक्टिस कराएं कि आखिर वो अपनी किसी भी website को पकड़ लें और उसके पेजेस को इंडेक्स करा सकते हैं अपनी मर्जी से। वो डिसाइड कर सकते हैं सबसे पहले कि इन पेजेस को इंडेक्स कराना चाहिए, फिर उन पेजेस को इंडेक्स करा सकते हैं। जो भी प्रॉब्लम उनको दिखाई दे रही है गूगल सर्च कंसोल में उसको वो सॉल्व करना एक्चुअली में सीखेंगे। टाइटल, डिस्क्रिप्शन वगैरह कैसे अच्छे बनाने हैं, कैसे उन्हें इंप्लीमेंट करना है, लार्ज स्केल पर, स्मॉल स्केल पर कैसे इंप्लीमेंट करना है, ये सारी चीजें उन्हें एक्सप्लेन करेंगे। कैसे किसी website को अपनी मर्जी से इंडेक्स कराना है, कैसे उसे अपनी मर्जी से रैंक कराना है, ये सारी चीजें स्टूडेंट देखेंगे। लेकिन अगर आप चाहे आप स्टूडेंट हैं तो आप क्लासेस में ऑलरेडी देख लेंगे, लेकिन अगर आप YouTube पर भी सर्च करके फ्री वीडियोस के जरिए सीखना चाहते हैं तो आपको फोकस करना है अपनी कॉन्सेप्ट्स क्लियर करने के ऊपर। सिर्फ ट्रिक्स मत देखिए कि किसी website को रैंक कैसे कराना है, या सिर्फ ये मत देखिए कि कोई एक ऐसा वीडियो आपको मिल जाए जो आपको बता दे कि डिस्कवर्ड करंटली नॉट इंडेक्स के इशू को कैसे सॉल्व किया जाए। यहां पर क्लिक करो, यहां पर क्लिक करो, यहां पर क्लिक करो, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। इस टाइप का कोई वीडियो एसईओ में नहीं मिलने वाला है। अगर मिल जाता है तो वो झूठा है।
बिकॉज ये प्रॉब्लम ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, website अब कॉम्प्लिकेटेड हो चुकी है, चाहे आप माने या ना माने। सो फोकस करिए कि आप कॉन्सेप्ट्स को अच्छी तरह से समझें और इसके बाद उन्हें प्रैक्टिस करें। प्रैक्टिस करके आप अपनी website पर ही पता लगा सकते हैं कि वो प्रोसेस सही है या नहीं है। और इसके बाद बार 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 जब आप इस प्रोसेस को अलग अलग website पर रिपीट करेंगे, then you will actually learn the advance SEO. So अगर आप YouTube पर फ्री वीडियो देख रहे हैं तो आप कॉन्सेप्ट के ऊपर फोकस करें, और अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपसे मिलते हैं ट्वेंटी सेकेंड को। Thank you so much watching this video. अगले वीडियो में हम इमेज SEO के एक और टॉपिक के साथ आएंगे, जिसमें हम ऑल्ट एट्रीब्यूट के ऊपर बातें करेंगे, कैप्शन के ऊपर बातें करेंगे, टाइटल के ऊपर बातें करेंगे, और मिलेंगे अगले वीडियो में। Thank you so much watching this video. My name is Amit Tiwari from amit tiwari dot net and I will see you next time. Take care.